और इसी मुद्दे पर जम्मू कश्मीर के वित्त मंत्री Haseeb Drabu से खास बातचीत की हमारे संवाददाता आलोक प्रियदर्शी ने। सुनिए उन, उन्होंने क्या कहा।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए J&K के Finance Minister Haseeb Drabu sir हैं। सर, जो आज सर्विसेज को लेकर फाइनलाइज हुआ, आपको लगता है कि जो इम्पोर्टेंट और नेसेसरी और सर्विसेज हैं उन पर रेट नहीं बढ़?
ये सबसे बड़ी बात यह है कि हेल्थ और एजुकेशन जो दो बहुत बड़ी सर्विस हैं एग्जेम्प्ट हो गई, तो उससे जो है पूरा एक माहौल ही बदल जाना चाहिए, क्योंकि बेसिक सर्विसेज तो वही दो हैं और फिर बाकी एग्जेम्पशन भी हैं, बाकी पांच वाला कैटेगरी भी है, लेकिन जो मोटा मोटा फाइनेंशियल सर्विसेज है, टेलीकॉम जो ग्रोइंग सर्विसेज हैं, उनमें अठारह परसेंट का रेट है, लेकिन उनमें इनपुट टैक्स क्रेडिट तो है, तो इफेक्टिव इंसिडेंस जो है वो जो आज के डेट में चल रहा है उससे शायद कम ही रहेगा, ज़्यादा नहीं होगा।
जी जी रेस्टोरेंट्स वगैरह जो कंपोजिशन स्कीम के तहत वो तो पाँच फीसदी है, लेकिन जो बा, जी।
वो तो वैसे भी चल रहा था उनका, लेकिन जो अल्ट्रा लग्जरी है उनको आपने थोड़ा सा रेट बढ़ा दिया है।
आपने अट्ठाईस परसेंट में कई सारी चीज़ें को रखी है, जैसे कि फाइव स्टार होटल्स के अंदर लिकर वगैरह,
और उतना ही है, और क्या है, लिकर है, वही सिन गुड्स हैं, अब गैम्बलिंग है, उस तरह के बिल्डिंग मटेरियल जो इनपुट क्रेडिट पे मिल जाएगा तो इफेक्टिव इंसिडेंस कम हो जाएगा।
कुछ कुछ फैसले जो नहीं हुए हैं वो अब उम्मीद है gold अगली मीटिंग में हो जाएंगे।
अगली मीटिंग में हो जाएंगे, अगली मीटिंग में हो जाएंगे।
तो अगली मीटिंग में कुछ जो चीजें तय नहीं हो पाई है वो हो जाएंगी। तीन जून को अगली मीटिंग होनी है। वैसे GST की दरें तय होने के बाद आपके घर का बजट कैसे कम होगा, आपको कैसे फायदा होगा, बता रही है मेरी सहयोगी अनुया।
तो GST के लिए अलग अलग सरकार ने चार स्लैब यहां पर तय किए हैं, पांच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट। इन चार दरों पर आपको टैक्स देना होगा और ये तय दरें होने के बाद कुछ आइटम्स ऐसे होंगे जिन पर आप अभी ज्यादा टैक्स देते हैं और GST लागू होने के बाद आपको कम टैक्स देना होगा। चलिए आपको बता दें कि कौन सी वो जरूरी रोजमर्रा की चीजें हैं जिनके लिए आपको जीरो परसेंट टैक्स देना होगा, यानी कि जीरो परसेंट कैटेगरी में सरकार ने इसे रखा है। इनमें फ्रेश मीट, फिश, चिकन, अंडा, दूध, बटर मिल्क, दही, शहद, साथ ही साथ फल और सब्जियां, आटा और बेसन, ब्रेड, साथ ही साथ नमक, बिंदी, सिंदूर, स्टैंप, न्यायिक दस्तावेज जो हुए वो सब चीजें, प्रिंटेड बुक्स, अखबार, चूड़ियां और हैंडलूम, ये तमाम वो चीजें हैं जिन्हें GST के दायरे से बाहर रखा गया। यानी कि अगर आप इन चीजों के लिए अभी पैसे कुछ चुकाते हैं तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में आपको ये और सस्ती मिले, क्योंकि इन पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन कुछ जरूरी चीजें ऐसी हैं जिन पर सरकार पांच परसेंट टैक्स वसूल रही है, वो है fish fillet, cream, skimmed milk powder, साथ ही साथ ब्रांडेड पनीर, फ्रोजन सब्जियां जो आप खरीदते हैं, कॉफी, चाय, साथ ही साथ मसाला, पिज्जा ब्रेड, साबूदाना, केरोसिन, कोयले को भी इस कैटेगरी में रखा गया है, दवाएं और स्टेंट को भी पांच परसेंट की कैटेगरी में रखा गया है, लाइफ बोट्स, ये तमाम वो आइटम्स हैं जिन्हें सबसे निचले पायदान पर यहां रखा हुआ है। पांच परसेंट की टैक्स आपको यहां पर इन पर देनी होगी। तो हो सकता है कि GST लगने के बाद ये जो चीजें हमने आपको बताई जो पांच परसेंट की कैटेगरी में आती है, इन पर फिलहाल ज्यादा टैक्स लग रहा है, यानी कि ये चीजें आपके लिए यहां पर सस्ती हो जाएंगी।